हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर नाइन बीजीय व्यंजक एवं सर्वसम्मिकाएँ प्रश्नावली 9.4 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, द्विपदों को गुणा कीजिए। तो हमें यहाँ पर द्विपद दिए गए हैं, हमें उन्हें गुणा करना है। द्विपद क्या होता है? ऐसे व्यंजक जिनमें दो पद हों। फर्स्ट पार्ट देखिए दिया गया है दो एक्स प्लस पाँच और चार एक्स माइनस तीन। तो देखिए द्विपद है, इसमें दो पद है, ये भी द्विपद है, इसमें भी दो पद है, ठीक है। तो अब हमें इन द्विपदों को गुणा करना है, तो जहाँ और है उसकी जगह गुणा का निशान आ जाएगा। तो देखिए और की जगह हमने यहाँ गुणा का निशान लिख दिया है। तो अब देखिए दो एक्स प्लस पाँच गुणा चार एक्स माइनस तीन है, ठीक है। अब देखिए इसे कैसे गुणा करेंगे, देखिए कैसे सोल्व करेंगे। देखिए दो एक्स को, सबसे पहले दो एक्स को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे और फिर पाँच को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे। तो देखिए पहले दो एक्स को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा कर रहे हैं, तो हमने लिखा दो एक्स गुणा ब्रैकेट में चार एक्स माइनस तीन, फिर प्लस, अब पाँच को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे तो पाँच गुणा ब्रैकेट में क्या है चार एक्स माइनस तीन। अब देखिए दो एक्स को ब्रैकेट में जो चार एक्स और तीन है उससे गुणा करेंगे, पहले दो एक्स को चार एक्स से गुणा करेंगे, फिर दो एक्स को तीन से गुणा करेंगे। तो देखिए दो एक्स को चार एक्स से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, पहले दो को चार से गुणा कीजिए क्या आएगा, दो चौके आठ, एक्स को एक्स से गुणा करेंगे क्या आएगा एक्स स्क्वायर, तो क्या आया आठ एक्स स्क्वायर। अब दो एक्स को तीन से गुणा करेंगे तो देखिए पहले क्या है माइनस, देखिए दो एक्स प्लस का है, प्लस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा माइनस। अब दो एक्स को तीन से गुणा करेंगे तो देखिए दो को तीन से गुणा करेंगे क्या आएगा दो तीन छः और साथ में एक्स, तो क्या आया छः एक्स, ठीक है। अब देखिए प्लस, अब पाँच को ब्रैकेट में चार एक्स और तीन से गुणा करेंगे, ठीक है। तो पाँच को पहले चार एक्स से गुणा करेंगे और फिर पाँच को तीन से गुणा करेंगे। तो देखिए पाँच को चार एक्स से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, पहले पाँच को चार से गुणा करेंगे, पाँच चौके बीस, साथ में क्या है एक्स, तो बीस एक्स, फिर माइनस पाँच को तीन से गुणा करेंगे क्या आएगा पाँच तीन पंद्रह। अब देखिए आठ एक्स स्क्वायर ऐसे ही लिखेंगे, आठ एक्स स्क्वायर। अब देखिए ये कितने एक्स हैं माइनस छः और ये कितने एक्स हैं बीस, ठीक है। तो देखिए एक प्लस का है और एक माइनस का है, तो जब एक प्लस का और एक माइनस का तो माइनस करते तो बीस में से छः माइनस करेंगे क्या आएगा चौदह आएगा। अब देखिए बीस बड़ा है, बीस प्लस का है, तो चौदह के साथ कौन सा निशान आएगा प्लस का, तो प्लस चौदह साथ में एक्स आ जाएगा, फिर माइनस पंद्रह, तो क्या आया आठ एक्स स्क्वायर प्लस चौदह एक्स माइनस पंद्रह। अब सेकंड पार्ट देखिए क्या दिया गया, y माइनस आठ और तीन वाई माइनस चार। अब इन्हें गुणा करना है तो और की जगह गुणा का निशान आएगा, तो y माइनस आठ ऐसे ही लिखा, और की जगह गुणा का निशान, फिर ब्रैकेट में तीन वाई माइनस चार।
अब देखिए y को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे, फिर आठ को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे। तो सबसे पहले y को गुणा करेंगे इस ब्रैकेट में जो है, तो y गुणा ब्रैकेट में क्या है, तीन वाई माइनस चार, फिर माइनस, अब आठ को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे तो आठ गुणा ब्रैकेट में तीन वाई माइनस चार। अब देखिए y को ब्रैकेट में जो तीन वाई और चार है इससे गुणा करेंगे, पहले y को तीन वाई से गुणा करेंगे और फिर y को चार से गुणा करेंगे। तो देखिए y को तीन वाई से गुणा करेंगे क्या आएगा, तीन ऐसे ही लिखा, y को y से गुणा करेंगे क्या आएगा, वाई स्क्वेयर, फिर माइनस y को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा, चार वाई। अब देखिए माइनस आठ को ब्रैकेट में जो तीन वाई माइनस चार है इससे गुणा करेंगे, पहले माइनस आठ को तीन वाई से गुणा करेंगे, फिर माइनस आठ को माइनस चार से गुणा करेंगे। तो देखिए माइनस आठ को तीन वाई से गुणा करेंगे क्या आएगा, पहले देखिए माइनस आठ को तीन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, माइनस चौबीस आएगा। देखिए आठ तीन चौबीस, ये माइनस का है और ये प्लस का है, तो माइनस को प्लस से गुणा करेंगे क्या आएगा, माइनस चौबीस, फिर साथ में वाई। अब माइनस आठ को माइनस चार से गुणा करेंगे, देखिए माइनस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा, माइनस माइनस प्लस, आठ को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा, आठ चौके बत्तीस। अब देखिए तीन वाई स्क्वायर ऐसे ही लिखा। अब देखिए ये कितने वाई हैं, माइनस चार, और ये कितने वाई हैं, माइनस चौबीस। ठीक है, देखिए ये भी माइनस में और ये भी माइनस में, जब दोनों माइनस में हो तो प्लस करते हैं, तो चौबीस में चार प्लस करेंगे क्या आएगा, अट्ठाईस। ठीक है, और साइन जो है माइनस का आएगा, तो माइनस अट्ठाईस और साथ में क्या आएगा, वाई, फिर प्लस बत्तीस। तो क्या आया, तीन वाई स्क्वायर माइनस अट्ठाईस वाई प्लस बत्तीस। थर्ड पार्ट देखिए दिया गया है दो दशमलव पाँच एल माइनस जीरो दशमलव पाँच एम और ब्रैकेट में दिया गया है दो दशमलव पाँच एल प्लस जीरो दशमलव पाँच एम। तो अब हमें इन दोनों को गुणा करना है। तो देखिए जहाँ और है उसकी जगह गुणा का निशान आएगा, तो पहले इसे लिख लेंगे, ब्रैकेट दो दशमलव पाँच एल माइनस जीरो दशमलव पाँच एम और की जगह गुणा आ जाएगा, फिर ब्रैकेट में दो दशमलव पाँच एल प्लस जीरो दशमलव पाँच एम। तो अब देखिए अब क्या करेंगे, सबसे पहले तो दो दशमलव पाँच एल को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे, फिर जीरो दशमलव पाँच एम को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे। तो पहले दो दशमलव पाँच एल को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करें, तो हमने लिखा दो दशमलव पाँच एल गुणा ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करना है, तो ब्रैकेट में क्या है दो दशमलव पाँच एल प्लस जीरो दशमलव पाँच एम, फिर माइनस का निशान। अब जीरो दशमलव पाँच एम को इस ब्रैकेट में जो है उससे गुणा करेंगे, तो जीरो दशमलव पाँच एम गुणा ब्रैकेट में क्या है दो दशमलव पाँच एल प्लस जीरो दशमलव पाँच एम।
अब देखिए, अब क्या करेंगे? अब दो दशमलव पाँच एल को पहले दो दशमलव पाँच एल से गुणा करेंगे, फिर दो दशमलव पाँच एल को ज़ीरो दशमलव पाँच एम से गुणा करेंगे। तो पहले दो दशमलव पाँच एल को दो दशमलव पाँच एल से गुणा करेंगे। तो देखिए, थोड़ी देर के लिए दशमलव भूल जाइए। तो मान लीजिए ये पच्चीस है और ये भी पच्चीस तो पच्चीस को पच्चीस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? छः सौ पच्चीस आएगा। ठीक है, अब देखिए पीछे की तरफ़ से यहाँ कितने अंक के बाद दशमलव है? एक अंक के बाद दशमलव। और यहाँ कितने अंक के बाद दशमलव है? एक अंक के बाद दशमलव। तो एक प्लस एक, दो। तो यहाँ दो अंकों के बाद दशमलव लगेगा पीछे की तरफ़ से। तो एक, दो दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव लग गया। तो दो दशमलव पाँच को दो दशमलव पाँच से गुणा करने पर क्या है? छः दशमलव दो पाँच। अब एल को एल से गुणा करेंगे। देखिए, एल को एल से गुणा करेंगे क्या आएगा? एल स्क्वेयर। ठीक है? फिर प्लस अब दो दशमलव पाँच एल को ज़ीरो दशमलव पाँच एम से गुणा करना तो पहले दो दशमलव पाँच को ज़ीरो दशमलव पाँच से गुणा करेंगे। तो देखिए थोड़े समय के लिए दशमलव को भूल जाइए। तो ये क्या है पच्चीस और ये पाँच। पच्चीस को पाँच से गुणा करेंगे क्या आएगा? एक सौ पच्चीस आएगा। ठीक है, अब यहाँ कितने अंक के बाद दशमलव? एक अंक के बाद, और यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव तो एक प्लस एक दो तो यहाँ दो अंकों के बाद दशमलव आ जाएगा। तो एक दो दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव आ जाएगा। तो क्या है एक दशमलव दो पाँच। एल को एम से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? एल एम। ठीक है? अब देखिए, अब ज़ीरो दशमलव पाँच एम को दो दशमलव पाँच एल से गुणा करेंगे, फिर ज़ीरो दशमलव पाँच एम को ज़ीरो दशमलव पाँच एम से गुणा करेंगे। तो देखिए, ये माइनस का है और ये प्लस का है। माइनस को प्लस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? माइनस। ठीक है? अब पहले ज़ीरो दशमलव पाँच को दो दशमलव पाँच से गुणा करेंगे तो देखिए, दशमलव को थोड़ी देर के लिए भूल जाइए। तो यानी पाँच को पच्चीस से गुणा करना या पच्चीस को पाँच से गुणा करना तो क्या आएगा? पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। ठीक है? अब देखिए, यहाँ एक अंक के बाद दशमलव और यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव तो एक प्लस एक दो तो यहाँ दो अंकों के बाद दशमलव लग जाएगा तो एक दो दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव लग गया। अब m को l से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? एल एम या एम एल जो मर्जी लिख लीजिए। फिर देखिए माइनस को प्लस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? माइनस। अब ज़ीरो दशमलव पाँच को ज़ीरो दशमलव पाँच से गुणा करेंगे, थोड़े समय के लिए दशमलव को भूल जाइए तो पाँच को पाँच से गुणा करेंगे क्या आएगा? पाँच पंजे पच्चीस पच्चीस आएगा। अब देखिए यहाँ एक अंक के बाद दशमलव और यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव तो एक प्लस एक, दो तो दो अंकों के बाद दशमलव लगेगा तो यहाँ पीछे की तरफ़ से दो अंकों के बाद दशमलव लगेगा तो एक, दो दो अंकों के बाद यहाँ दशमलव लग जाएगा। अब देखिए यहाँ इकाई के स्थान पर कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो लिख लेंगे तो क्या आया? ज़ीरो दशमलव दो पाँच। अब m को m से गुणा करेंगे क्या आएगा? M square. अब देखिए ये क्या है? छः दशमलव दो पाँच एल स्क्वेयर। अब देखिए इसके अलावा और कोई एल स्क्वेयर वाला नहीं है तो इसे ऐसे ही लिख लेंगे, छः दशमलव दो पाँच एल स्क्वेयर।
अब देखिए ये क्या है, प्लस एक दशमलव दो पाँच एल एम और ये माइनस एक दशमलव दो पाँच एल एम। तो देखिए ये प्लस के एक दशमलव दो पाँच एल एम है और ये माइनस के एक दशमलव दो पाँच एल एम है। जब एक प्लस का और एक माइनस का तो एक कट जाते हैं, क्योंकि इन्हें माइनस करेंगे तो जीरो ही तो आएगा ना, तो एक प्लस वाले से माइनस वाला कट गया, तो क्या बचा माइनस जीरो दशमलव दो पाँच एम स्क्वेयर। तो क्या आया छः दशमलव दो पाँच एल स्क्वेयर माइनस जीरो दशमलव दो पाँच एम स्क्वेयर। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन से फर्स्ट थ्री पार्ट सोल्व करे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe. Thank you.